तो यहाँ पे हम सीरियल वाइज देखते हैं कि कौन कौन सा प्रॉपर्टी इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी में आता है। पहला है ट्रेडमार्क। ट्रेडमार्क के बारे में हम यहाँ पे देखते हैं कि क्या है। कहता है कि एनी मार्क, ट्रेडमार्क का मतलब क्या है वो समझा रहा है यहाँ पे। Any mark put on the product such as the name of the product और service, brand name which helps people to distinguish it from other products and services is called a trademark. Trademark का मतलब ये बता रहा है कि वैसा मार्क जो लोगों को एक दूसरे के प्रोडक्ट से डिस्टिंक्शन करता है, डिस्टिंक्ट करता है, डिस्टिंग्विश करने का एक, एक मार्क को देख करके लोग डिस्टिंग्विश कर लेते हैं, उसको हम ट्रेडमार्क कहते हैं। जैसे एग्जांपल यहाँ पे बोला, the name of the product, company etcetera are trademark. Example Apollo pharmacy, Apollo pharmacy, Titan watches, आप घड़ी देखेंगे टाइटन का जो वो रहेगा लिखा हुआ, वो लोगो जो बना रहता है, ऑब्वियस सी बात है उसमें क्या होगा, आप डिस्टिंक्ट कर लेंगे कि हाँ ये टाइटन का वॉच है। या फिर एप्पल की हम बात करते हैं, एप्पल का मोबाइल की बात करते हैं, वो एप्पल से ही पता लग जाएगा कि हाँ जी ये जो है एप्पल का है। तो ट्रेडमार्क का मतलब ये हुआ है कि ट्रेडमार्क बेसिकली ये करता है कि वो लोगों को प्रोडक्ट को डिस्टिंग्विश करने में हेल्प करता है। सिर्फ उस पार्टिकुलर मार्क को देख करके लोग ये समझ जाते हैं कि ये पार्टिकुलर प्रोडक्ट इस कंपनी का है या फिर इस मार्क का है, तो इसीलिए इस ब्रांड वैल्यू का है, तो वहाँ से जाकर के वो इजीली एक्सेस कर सकते हैं, इजीली खरीद सकते हैं, रिलाय कर सकते हैं, ये चीज है। जैसे शू की यदि बात करें, पूमा का हो सकता है, नाइकी का एटसेट्रा, तो यहाँ से आप देख लेंगे वहाँ नाइकी का जो जैसे ही मार्क वहाँ देखेंगे उनको एक एडिडास का देखेंगे, वो, वो विश्वास करना शुरू कर देंगे, क्योंकि वो उस तरीके का प्रोडक्ट लगातार बनाते रहता है। यदि लैपटॉप की बात करें, मोबाइल की बात करें, कुछ भी आप किसी भी चीज की बात कर लो, आप एक अलग तरीके का मार्क होता ही होता है प्रोडक्ट पे, जो कि क्या करता है, उसका मेन फंक्शन क्या है कि प्रोडक्ट को डिस्टिंग्विश करने में हेल्प करता है, वो वाली बात है। तो मैं दोबारा पढ़ता हूं कि ट्रेडमार्क का क्या मतलब है। Any mark put on the product such as the name of the product or service, brand name जिसको हम बोलते हैं brand name, which helps people to distinguish it from other products and services is called a trademark. The name of the products, companies, etc. are trademarks. Example Apollo Pharmacy, Titan Watch, etc. का एग्जाम्पल दिया है और यहीं पे ट्रेडमार्क को खत्म कर रहा है। ट्रेडमार्क का मतलब क्या हुआ ये समझ में आ गया। क्या पर्पस है ट्रेडमार्क का? तो बेसिकली कहता है कि यदि ये क्या करता है, प्रोडक्ट को डिस्टिंग्विश करने का प्रयास करता है। अब जैसे बात आप ऐसे समझिए कि कोई कुछ बोलना चाह रहे हैं क्या? आवाज आप में से कई लोगों का शायद माइक ऑन है, उसको ऑफ कर लीजिए एक बार।
ठीक है, जैसे मान के चलिए कि अब मैं आपके सामने एक क्वेश्चन पूछूँगा और आपको बताना है। आपने देखा होगा कि चलो एडिडास है, एडिडास का एक अपना मार्क है, अपना एक उसका ब्रांड नेम है, वो बात समझ में आती है। लेकिन यदि आप किसी भी फुटपाथ पे चले जाएँ, एडिडास नाम का एक और चीज आपको मिल जाएगा, वहाँ पे कपड़े मिल जाएँगे। तो क्या ये ये इन्फ्रिंजमेंट हुआ, और यदि हुआ तो फिर एडिडास कंपनी क्यों नहीं इस पे कार्रवाई करती है, क्या कारण हो सकता है? आप में से यदि कोई जानना चाहे, मतलब बताना चाहे तो बता सकते हैं।
सर ये इन्फ्रिंजमेंट नहीं हुआ क्योंकि पर्टिकुलरली वो शूज के लिए है।
सर वहाँ
एडिडास से शूज को जो है मतलब वो शूज के लिए है तो अगर कोई
ना ना, ऐसी बात नहीं है, ऐसी बात नहीं है। एडिडास का टी शर्ट आता है, स्पोर्ट्स वेयर आते हैं, बहुत सारी चीजें आती है एडिडास की।
सर वहाँ का जो उनका जो ट्रेडमार्क है ना वो वो यूज नहीं करते हैं उनका एग्जैक्ट लोगो नहीं रहता है लोगो डिफरेंस डिफरेंट रहता है मिलता जुलता रहता है बट एग्जैक्ट नहीं रहता।
स्पोर्ट्स वेयर यस सर spelling mistake रहती है सर।
एग्जैक्ट रहता है, एग्जैक्ट एग्जैक्ट यूज करते हैं, एग्जैक्ट भी होता है आपको।
सर वो इसलिए नहीं करते।
सर वो फर्स्ट कॉपी बोल के बनाते हैं।
सर उसमें एडिडास के ऊपर सर आर जो रजिस्टर्ड आर एक साइन होता है जब ट्रेडमार्क से जब वो ब्रांड पर्टिकुलर जब रजिस्ट्रेशन हो जाता है जब तक ट्रेडमार्क रहता है तो टीएम लिखा होता है उसके बाद रजिस्टर हो जाता है तो वो आर एक लिखा होता है कोई भी अगर ऑथेंटिक ब्रांड है। तो अगर हम नॉर्मली जब देखते हैं फुटपाथ पे या इधर उधर तो उसमें सर वो पर्टिकुलर वो लोगो या फिर वो जो ब्रांड नेम है उसके ऊपर वो सर चीज नहीं होती है।
और दूसरा कुछ आ, बत,
सर मैं बताऊँ?
सर मुझे ये लगता है कि वो इसलिए यूज
हाँ बताइए,
सर मैं बता
नहीं करते। ओहो।
बताओ कमल बताइए।
सर वो इसलिए यूज नहीं करते, वो कर सकते हैं, वो इन्फ्रिंजमेंट है, वो उनको स्यू कर सकते हैं, लेकिन जितना स्यू प्रोसीडिंग्स में उनका खर्चा हो जाएगा वो उतना कंपेंसेशन में भी शायद उनको ना मिले, और ऐसे दुनिया भर में होता रहता है, तो इसलिए वो अवॉइड करते हैं उस चीजों को।
हम्म, ठीक है, और और कोई बता सकते हैं?
सर मैं सर मैं बताऊँ?
हाँ हाँ बताइए बताइए, आप ही के लिए है।
सर क्योंकि सर क्योंकि ये जो ट्रेडमार्क जो है ना सर इनका एक रजिस्ट्रेशन होता है।
हाँ,
तो सर अगर वो उसमें रजिस्ट्रेशन नहीं होता क्योंकि ये छोटी मोटी जो कंपनी होती है ना सर उनका उस लेवल पे रजिस्ट्रेशन नहीं होता। अगर ये उस लेवल पे जाके रजिस्ट्रेशन करवा लेंगे तो सर फिर जब जाके एडिडास उनके ऊपर केस डाल सकती है।
और किसी को कुछ बोलना है?
जी सर।
चलिए मैं थोड़ा सा आपके लिए और आसान कर देता हूँ।
सर मेरे को एक चीज और ऐड करनी थी।
एक मिनट एक मिनट एक मिनट, थोड़ा सा मैं और आसान कर देता हूँ इस पूरे चीज को। आ, ये जो कंफ्यूजन है आपका कि ये थोड़ा लोगो सेम नहीं है या थोड़ा तिरछा बना दिया, ये सारी चीजें, इसको एक मिनट के लिए हम एक एज्यूम करते हैं या फिर प्रिज्यूम ऐसा कर दें कि एग्जैक्टली सेम बना दिया, एग्जैक्टली सेम बना दिया और फुटपाथ पे बेच रहा है, एग्जैक्टली सेम है, एकदम बिल्कुल सेम है, और उसके बाद भी एडिडास जो है उसको स्यू नहीं करता है, इसका क्या कारण हो सकता है?
अब बताइए कमल, क्या कुछ बोल रहे थे आप, बताइए।
जी सर, मैं ये चीज ऐड कर रहा था कि उनके बिजनेस को ना इसमें नेगेटिव वे में इफेक्ट नहीं होता। अगर इसको टेक्निकली देखें और बिजनेस माइंडेड होके देखें तो चाहे वो फेक भी है, लेकिन उनका प्रमोशन हो रहा है कहीं ना कहीं। मतलब ये लॉ के सेंस में मतलब एक फैक्ट नहीं है, लेकिन बिजनेस माइंडेड जब एक इंसान इसको देखेगा तो वैसे भी कंसिडर कर।
हम्म हम्म ठीक है। और और कोई कुछ बोलना चाहे? देखिए ये क्लास जो है बिल्कुल आप फ्री होकर के बात, बात कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है।
सर मैं
ऐसा नहीं है कि मतलब आ, मैं एक तरफा बोलते रहूं, आप भी चाहें तो कुछ बोल सकते हैं। आप लोगों से भी बहुत सारी चीजें सीखने को मिलती है। बताइए क्या बोल रहे हैं?
सर जो डी,
सर उस लेवल का कंपटीशन जो कॉमनली जो रेडी या फिर जो स्ट्रीट पे जो एडिडास या फिर रिबॉक जो भी ब्रांड डुप्लीकेट है, तो सर वो उस लेवल का कंपटीशन है ही नहीं एडिडास का। वो मतलब जब एक होता है ना सर कंपटीशन होता है मार्केट में, तब अगर पर्टिकुलर कंपनी सर सू कर सकती है और बिल्कुल इन्फ्रिंजमेंट होगा वो, लेकिन यहाँ पे सर उस लेवल का ही नहीं है, तो इसलिए पर्टिकुलर एडिडास को भी सर उस चीज का फर्क नहीं पड़ रहा है, तो इसलिए उसके ऊपर वो लीगल एक्शन नहीं कर रहे हैं।
हम्म और कुछ बोल रहे थे कोई?
सर इन्फ्रिंजमेंट होगा
जी सर सर
क्योंकि सर
क्योंकि उनकी क्वालिटी भी तो खराब हो रही है। मतलब क्वालिटी के ऊपर भी तो इफेक्ट पड़ रहा है। सेम लोगो लगा के अगर कोई लो क्वालिटी का सामान देगा तो जो स- सामने खरीदने वाला बंदा वो तो उस कंपनी को ही सोचेगा ना कि इस कंपनी का जो अ, माल है वो खराब है। तो उनको तो मतलब वो उस पे केस कर सकते हैं ना।
बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल सही बात है। इनका इनका आर्गुमेंट को आप कट कीजिए आप, कि बढ़िया आर्गुमेंट है इनका, कि बात तो सही बोल रही है ये।
और सर एक चीज और सर माइंड में आ रही है, अ, जैसे सर यहाँ पे फार्मा कंपनी का जो मैं प्रैक्टिकल एक एग्जांपल देना चाह रही हूँ कि सर वो कोई मॉलिक्यूल लेके आते हैं, कोई ड्रग लेके आते हैं, मान लीजिए पैरासीटामोल के साथ कोई कॉम्बिनेशन लिया है और उसका उन्होंने पेटेंट करा लिया। अब क्या कर रही है जो कोई और कंपनी थर्ड पार्टी या फिर छोटी कंपनी ने क्या किया, उसी मॉलिक्यूल को उसके स्ट्रेंथ में चेंज कर दिया, मतलब वो जहाँ दस एम जी दे रहे हैं वहां पे उन्होंने पांच एम जी करके और सेम टू सेम वही ब्रांड बना के ले आए मार्केट में। तो वहां पे सर जब ऐसा होता है तो जब पर्टिकुलर कंपनी जो ऑथेंटिक है जिन्होंने पेटेंट करा रखा है जब पता चलता है तो वहां पे तो सर इन्फ्रिंजमेंट हुआ, वहां पे तो वो क्लेम भी कर सकते हैं, वहां पे उस कंपनी वो कंपनी बैंड भी हो सकते है पर्टिकुलर ब्रांड उसका। तो यानी कि सर कहने का ये मतलब है कि जब हम जब एक पर्टिकुलर कंपनी जब जा रही है उसके बराबर का अगर कंपटीशन आ रहा है तो वहां पे ऑथेंटिक कंपनी क्लेम कर रही है।
हम्म,
तो यहाँ पे तो सर मतलब ये कैसे करेंगे, क्यों? क्योंकि एडिडास वाले केस तो अपोजिट हो गया ना फिर, वहां पे वो नहीं कर, मतलब क्यों नहीं कर रहे हैं, ये मुझे खुद कंफ्यूजन हो रहा है, मैं आपसे
सर
ठीक है, कोई बात
मतलब
सर जब कंपनी
नहीं, कोई बात नहीं।
जानना चाहती हूँ।
जो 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 फुट स्टेप पर सर बेच रहे हैं वो कंपनी रजिस्टर नहीं है जिसने वो बनाया तो सर केस किस पे करेंगे सर वो? ऐसे तो सर हजारों लाखों वेंडर्स होते हैं जो बेचते रहते हैं टी शर्ट अब उन्हें तो कुछ पता भी नहीं होता सर कंपनी किस पे केस करेंगे सर वो जब कोई ऐसी फैक्ट्री में कोई भी बना देता है टी शर्ट नाम लगा के तो केस केस किस पे करेंगे सर?
हाँ जी। हाँ भाई ठीक।
हम्म। ठीक है, हो गया सब कुछ।
और दूसरी चीज सर जो, और सर दूसरा जो नेगेटिव वाला इफेक्ट का था वो सर जब एक कंपनी जो ब्रांड होती है ना सर, उसका यूजुअली लोगों के दिमाग में अपने आप आ जाता है कि उस कंपनी का है नहीं कि ये लोकल है या फिर कॉपी है। तो उस चीज का इतना फर्क नहीं पड़ता कि सर कि कंपनी को ये लगेगा कि भी उसके नेगेटिव इमेज होगी, कोई बेकार माल बेच रहा है उसके ट्रेडमार्क से या नाम से, तो वो नहीं पड़ता सर, क्योंकि ब्रांड को अगर कोई लोकल भी देता है वो समझ जाता है कि भाई ये इस कंपनी का है नहीं, ये लोकल है।
हम्म हम्म। ठीक है।
सर अगर मैंने एडिडास के बारे में सिर्फ सुना है और जैसा इन्होंने आर्ग्यूमेंट दिया, तो मैंने उनके कोई प्रोडक्ट को पहले यूज नहीं करा, मेरे को नहीं पता उनका ट्रेडमार्क क्या था, मेरे को किसी ने ये बताया कि उनके प्रोडक्ट बहुत अच्छे होते हैं, तो मेरे को किसी ने अच्छे पैसे मेरे से लेके उनका प्रोडक्ट दे दिया, तो वो मैंने प्रोडक्ट यूज करा, वो ठीक नहीं निकला, तो मेरे माइंड में तो उनकी क्वालिटी खराब है, ऐसे इंप्रेशन तो जाएगा ही, और ऐसे बहुत सारे लोग होंगे।
हम्म। हम्म। हाँ। हाँ हाँ। ठीक है ठीक है ठीक है, आप ऐस, ऐसा हाँ।
सर मे बी सर ये भी हो सकता है कि क्योंकि उनके कस्टमर पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा तो इसलिए भी वो ऐसा नहीं करते, क्योंकि जो यूज करने वाले हैं वो यूज करेंगे ही।
हाँ हाँ। हम्म हम्म। हम्म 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 हम्म।
तो।
ठीक है, बिल्कुल सही जवाब लास्ट में आया है कि अ, इसका यही कारण है कि आखिर वो जानते हैं, उनका जो बड़ी बड़ी कंपनियाँ होती है अ, उनका मार्केटिंग का अलग से डिपार्टमेंट होता है, तो मार्केटिंग वाले जो डिपार्टमेंट होता है उनको पता होता है कि कौन सा मेरा डी कर रहा है, कहाँ पे क्या बिक रहा है, क्या हो रहा है, सब कुछ पता होता है। लेकिन इसके बावजूद भी वो स्यू नहीं करते उसको। उसका कारण सबसे बड़ा यह है कि उसका जो कस्टमर का जो आपका कस्टमर है वो कस्टमर इफेक्ट होता ही नहीं। जो कस्टमर एडिडास के ब्रांड को खरीदने वाला है वो और उसको पहनने वाला है, उसको यूज करने वाला है, वो कभी फुटपाथ पे खरीद ही नहीं सकता। और जब फुटपाथ पे खरीदने वाले हैं वो कभी एडिडास के शोरूम में जा ही नहीं सकते। ये बहुत ही इम्प्रोबेबल सा चीज है कि फुटपाथ वाले जो रेगुलर खरीद रहे हैं वो एडिडास के शोरूम में जा करके उससे कई गुना ज्यादा महँगा चीज खरीदें। ये इम्पॉसिबल तो नहीं कहेंगे, कभी-कभी एक्सेप्शन हो सकता है, लेकिन हाईली इम्प्रोबेबल है, नहीं होता है ऐसा। एट द सेम टाइम जो कस्टमर है एडिडास का वो कभी फुटपाथ पे खरीद ही नहीं सकता, वो जाएगा तो शोरूम ही जाएगा, दूसरा ऑप्शन नहीं है। तो इवन इसके बावजूद भी कि वो बिल्कुल डिट्टो डी कर रहा है, डुप्लीकेट बना रहा है, उसके बावजूद भी वो स्यू इसलिए नहीं करते क्योंकि जो कस्टमर का आ, उनका बेस है वो कस्टमर बेस पे थोड़ा भी फर्क नहीं पड़ता, एज इट इज कोई भी फर्क नहीं पड़ता। और कंपनियाँ क्या होती है, मैंने आपको कई बार बताया था, कंपनी का मेन पर्पस जो होता है पैसा कमाना होता है, प्रॉफिट कमाना होता है। जब इनसे कोई नुकसान नहीं हो रहा है इनका, तो फालतू अपना पैसा क्यों और टाइम क्यों खराब करेंगे, अपने लीगल डिपार्टमेंट को क्यों ये सब फालतू चीज में उलझाएँगे? वो नहीं करते ऐसा, क्योंकि उनके कस्टमर बेस पे कोई भी फर्क नहीं पड़ता, और यही कारण है कि वो ऐसा नहीं करते हैं। और बाकी आपने जो भी रीजन दिया, जो भी बातें आपने करी है, वो मोर और लेस ठीक ठाक ही है सब कुछ, लेकिन बेसिकली ये जो लास्ट में इरम ने बताया कि इस तरीके का कस्टमर बेस पे कोई फर्क नहीं पड़ता, ये एग्जैक्टली यही पॉइंट है कि उनके कस्टमर बिल्कुल भी नहीं जाते वहां पे फुटपाथ पे खरीदने, और ना ही फुटपाथ वाले इधर आते, तो कोई इशू नहीं है। और एट द सेम टाइम इनका प्रचार भी हो रहा है एडिडास का, और आप एडिडास को छोड़ दीजिए, आप देखिए कि माइक्रोसॉफ्ट है, आप आपके लैपटॉप यूज करते होंगे, उसमें देखिए माइक्रोसॉफ्ट का बहुत सारी प्रोडक्ट्स होते हैं और यहाँ भी डुप्लीकेट कर लेते हैं, आप डी लगा लेते हैं, कुछ ना कुछ किसी तरीके से हैक करके वो कर लेते हैं, उसके बावजूद भी कुछ नहीं करता। वो जानता है कि कौन सा लैपटॉप में क्या यूज हो रहा है, सब कुछ पता है, इतना एआई आजकल एडवांस है, सब कुछ पता है उसको, लेकिन इंडिविजुअल को कोई कुछ नहीं करता, क्योंकि उसका जो बेस है, उसका जो पैसा आता है वो इंस्टीट्यूशन से आता है। कोई भी यदि इंस्टीट्यूशन ऐसा करने लगे कि उसका जो डुप्लीकेट है वो करने लगे, वहां पे वो पकड़ेगा और पूरा का पूरा उनसे वो कर लेगा, क्योंकि वहां से पैसा मिलेगा उसको। एक इंडिविजुअल से वो क्या करेगा, क्या कर लेगा, कुछ भी नहीं होगा। तो इनका प्रचार का प्रचार भी हो जाता है और ऊपर से जहां से उनको मेन रेवेन्यू जनरेशन होता है वो इफेक्ट होगा तभी करते हैं। और इसीलिए हम लोग क्या करते हैं, माइक्रोसॉफ्ट का या फिर और भी बहुत सारे प्रोडक्ट ऐसे होते हैं, उनका हम डी वर्जन जो है कहीं ना कहीं से निकाल ही लेते हैं उसको, क्रैक वर्जन या जो भी आप बोल रहे हैं, वो आप देखते होंगे लैपटॉप में यूज करते होंगे, वो खरीदते नहीं है, ठीक है, विंडोज हो गया, ये सारी चीजें, तो उससे फर्क नहीं पड़ता उनको।
बट सर अगर अ, कोई बंदा है उसको नहीं पता है कि हाँ ये जो जैसे माइक्रोसॉफ्ट का मैं अ, कुछ भी लेने जाती हूँ और मैं बोलती हूँ कि मुझे माइक्रोसॉफ्ट का ही अ, दीजिएगा कोई भी सामान होगा मतलब मैं पैसे देने को तैयार हूँ बट वो मुझे माइक्रोसॉफ्ट का ही दीजिएगा। बट अगर वो कोई अ, मतलब वो ऐसे ही किसी नॉर्मल कंपनी का होता है सामान और उसमें माइक्रोसॉफ्ट लिखा होता है और खरीदने वाले को कुछ भी आइडिया नहीं होता है तो एक तरह एक तरह से तो जो माइक्रोसॉफ्ट के कस्टमर हुए ना उसके ऊपर इफेक्ट पड़ा ना क्योंकि उसे आइडिया नहीं था उस, वो गया खरीदने और उसको माइक्रोसॉफ्ट की जगह किसी नॉर्मल कंपनी का सामान पकड़ा दिया गया। <clears throat> तो इससे उसके ऊपर जो माइक्रोसॉफ्ट कंपनी है उसके कस्टमर के ऊपर इनडायरेक्टली वे में इफेक्ट पड़ेगा ना।
ठीक है, वो आप बहुत ही एक्सेप्शनल वो चीज़ देख रहे हैं कि इस तरीके का चीज़ें यदि होती है, कोई कंपनी कोई दूसरे का जो कॉम्पिटेंट कंपनी है यदि ऐसा करती है तो तो ऑब्वियस सी बात होगा। लेकिन इंडिविजुअल लेवल पे यदि बात करें तो इंडिविजुअल लेवल पे वो वो जानता है कि ये कर रहा है, उसको सब पता है कि मेरे लैपटॉप का एक एक चीज उसको जानकारी है कि कौन सा डिवाइस में कौन सा यूज हो रहा है, बट इवन then वो बिल्कुल भी आपको कुछ नहीं कर रहा। लेकिन वही यदि इंस्टीट्यूशन करना शुरू कर दे, यदि Delhi university as a university करना शुरू कर दे, तो देखिए दो मिनट में उनको तुरंत लीगल नोटिस भेज देगा, क्योंकि दिल्ली यूनिवर्सिटी बहुत बड़ी यूनिवर्सिटी है और वो बेसिकली गवर्नमेंट से पैसा वहां पे उनका कोलेबोरेशन होता है और वो पैसा देते हैं और उसके बाद उसके सर्विसेज यहाँ पे प्रोवाइड करते हैं। जैसे गूगल मीट हो गया, आजकल सारी चीजें ऑनलाइन चल रही है, गूगल मीट हम ऑनलाइन वैसे यूज कर रहे हैं या जूम कर रहे हैं, मुझे 40 मिनट के लिए पैसा नहीं ले रहा है। लेकिन यदि वही यूनिवर्सिटी लेवल पे यदि करना शुरू कर दें यूनिवर्सिटी के नेम से, तो ऐसा नहीं कर सकते हैं। पहले लाइसेंस लेना पड़ता है यूनिवर्सिटी को, उसके बाद वो टीचर को डिस्ट्रीब्यूट करते हैं और उस, उस लाइसेंस से टीचर वो लेते हैं। तो ये एक अलग सिस्टम है क्योंकि वहां से ज्यादा रेवेन्यू उनको जनरेट होता है। ये सब छोड़ दीजिए, ये सब कहने वाली बात है, कभी और चर्चा करेंगे। ट्रेडमार्क मैं बेसिकली जानबूझ करके ये सब डिस्कस किया ताकि आपका इंटरेस्ट इसमें बन जाए, और इंटरेस्ट बनेगा तभी आपको बातें समझ में आएगी। मैं नहीं भी पढ़ाऊंगा तब भी अपने आप आप पढ़ लोगे। सबसे बड़ी बात होती है इंटरेस्ट की। तो ठीक है, तो कई बार मैं जानबूझ करके थोड़ा एग्जाम्पल वो करते रहता हूँ। हाँ बताइए, कुछ बोल रहे हैं तो कुछ इंपॉर्टेंट है तो बताइए।
सर मैं कोई एक चीज़ पूछनी है सर ये जो डेयरी मिल्क के नाम से जो सर ये दूसरी चॉकलेट जो होती है सर इन पर तो फ़र्क बहुत पड़ता होगा।
<laughs> आ, <laughs> ये देखिए फ़ूड का जितना प्रोडक्ट है उसमें अलग तरीके से फांसी वगैरह जो है ना वो उसका गाइडलाइन को फॉलो करना पड़ता है और बहुत ही सीवियर बहुत ही स्ट्रिक्ट एक्ट है। हालाँकि ये फॉलो अप नहीं करते हैं कोई और करप्शन से पैसा दे करके काम चला लेते हैं, लेकिन यदि आप इसको नोटिस भेजते हैं तो ऑब्वियस सी बात है वो पूरी पूरी की पूरी कंपनी इनको हालत खराब हो जाता है इनका, क्योंकि जो फ़ूड का आइटम है उस पर बहुत ज़्यादा सख्त है हमारे पास कानून। और उसमें इसलिए क्योंकि किसी का ज़िंदगी का बात होता है, यदि आप डेयरी मिल्क के बदले किसी को कुछ ऐसा चॉकलेट चॉकलेट दे दिया, उसका तबीयत खराब हो गया, हो सकता है उसका डेथ हो जाए, हो सकता है आप एडल्ट्रेशन कर देते हैं, कुछ मिलावटी, मिलावट कर देते हैं, तो ये सारी मदर डेयरी का दूध है उसमें कुछ और मिला करके दे दिया, तो ये फ़ूड वाला प्रोडक्ट में बहुत ज़्यादा सीवियर चीज़ है और इस पर बहुत आ, आ, काम बहुत ज़्यादा इस पर लीगल एक्शन होता है, ऐसी बात नहीं है, और लीगल एक्शन होता है तो पूरा का पूरा फैक्ट्री को बंद कर दिया जाता है, ये भी बात है। तो खैर कोई बात नहीं, अभी अभी के लिए आप इतना ही समझिए, बाकी का जब जैसे जैसे ज़रूरत होगा हम इसको डील करते जाएँगे। तो ट्रेडमार्क के बारे में हमने बात कर ली कि एक ऐसा मार्क होता है जो डिस्टिंग्विश करता है प्रोडक्ट को, उसी को ट्रेडमार्क कहते हैं, और इसके बारे में बहुत सारा बात हमने चर्चा किया, कुछ इरिलेवेंट भी था, कुछ रिलेवेंट भी था, कोई बात नहीं, कभी कभी हो जाता है। अब हम पेटेंट की बात करते हैं। पेटेंट का मतलब क्या होता है उसको समझते हैं। कहता है the right granted over the invention of a product is called patent. क्या कह रहा है कि किसी चीज़ को इन्वेंट करने के लिए, अभी जैसे ड्रग्स ये जो बनाएगा, अभी कोरोना का ये जो आप ड्रग्स की बात करते हैं उसको बनाने इन्वेंट होगा, तो इस इन्वेंट में क्या ग्रांट होगा, पेटेंट होगा। The right granted over the invention of a product is called patent. In other words, when a person makes a new product, he can get a patent for the product. जब हम न्यू प्रोडक्ट बनाते हैं तो हम क्या मिलता है हमें, हमें मिलता है आ, इसमें पेटेंट, उसको बोलते हैं कि हमें पेटेंट ले, लेना पड़ेगा इसके लिए, ठीक है। The person who made this invention is called patent owner. The patent owner can decide upon the uses of the product and who should use the product. अब जो इन्वेंट किया है उसको पेटेंट मिलेगा, या फिर कोई कंपनी यदि इन्वेंट की है तो उसको पेटेंट मिलेगा, लेकिन यदि वो चाहे कि अपने पेटेंट का राइट को, अब वही बात है, पेटेंट क्या है, अभी जो ट्रेडमार्क हमने बात की वो क्या है, अरे वो राइट है, उसको आप लॉ के भाषा में समझिए, वो एक राइट है, वो एक लोगो वाली बात तो सिर्फ समझने के लिए है, लेकिन उसके अंदर जो है राइट्स है उसका, उस पार्टिकुलर कंपनी का। और ठीक उसी प्रकार से पेटेंट जो लिया है उसको पेटेंट का राइट है, तो वो क्या कर सकते हैं, यदि मेरे पास पेटेंट का राइट है किसी प्रोडक्ट का, तो मैं अपने इस राइट को किसी को दे भी सकता हूं, किसी को दे सकता हूं ना, और मैं दूँगा तो उसे पैसा लूँगा, तो वो मैं बिल्कुल डॉक्यूमेंट बना के दूँगा। मतलब कोई भी अनऑथराइज रूप से मेरे प्रोडक्ट को अपने जगह पे नहीं बेच सकता अनलेस वो मेरा परमिशन ले ले, तो ये पेटेंट हुआ। मतलब जिसका पेटेंट है सिर्फ वही बेचे जरूरी नहीं है, कोई दूसरा भी बेच सकता है, लेकिन उसके लिए उसको परमिशन लेना पड़ता है। किससे? जो पेन पेटेंट होल्डर है, पेटेंट ऑनर है, उससे परमिशन लेना पड़ेगा। और कई जगह पे वो दुकान खोल देंगे। अरे बाबा रामदेव को देख लो, इतना सारा प्रोडक्ट बनाते रहते हैं और हर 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 गली और हर नुक्कड़ पे आपको दुकान मिल जाएगा बाबा रामदेव वाला। क्या होता है, परमिशन ले लेते हैं उससे, इनसे पैसा लेते हैं वो। तो ये अपना एक अलग सेटअप है, उसको रहने दीजिए। यहाँ पे हम बात कर रहे हैं कि पेटेंट किसमें ग्रांट होता है, जब हम कुछ न्यू इन्वेंशन करते हैं। तो ऐसा क्वेश्चन आ जाएगा कि यदि कोई ए है, ए कुछ साइंटिस्ट है या कुछ ऐसा बता देगा और बोला कि एक ड्रग बना दिया और ये न्यू ड्रग बनाया कोरोना से डील करने के लिए, ऐसा बनाया जो काफी इफेक्टिव है, तो आप बताइए कि इसमें से कौन सा राइट इनको ग्रांट होगा। तो भैया पेटेंट होगा, क्योंकि यहाँ पे आप ध्यान से रखिएगा क्या लिखा हुआ है कि granted over the invention of a product, invent किया है, तो यही सारी टेक्निकलिटी है, इसको आप समझ लीजिए, ठीक है। तो यहाँ पे पेटेंट का राइट हो गया। कॉपीराइट की हम बात करते हैं तो कॉपीराइट में देखते हैं कि क्या है कि copyright is the right obtained over the creation of any literary और artistic work, books, music, films, painting. देखिए ये सब लिखा हुआ है, scriptures etcetera are covered under the copyright. तो ये सब देख लीजिए, कोई किताब लिख रहा है, म्यूजिक की बात हम करते हैं, फिल्म की बात करते हैं, पेंटिंग की बात करते हैं, तो ये सारी चीजें आप जैसे मान के चलिए कि अभी मैं वीडियो बना रहा हूं, इसको अपलोड करने में मैं किसी का म्यूजिक बैकग्राउंड में लगा दूं, वो भी कॉपीराइट है। वो भी यदि किसी का म्यूजिक हम लगा दिए बिना परमिशन के, बिना उसको रॉयल्टी पे किए हुए, वो भी कॉपीराइट स्ट्राइक में चला जाएगा। तो म्यूजिक भी है यहाँ पे, पेंटिंग भी है। आप ये जो ये जो लिखा हुआ है इसको आप ध्यान से समझ लीजिएगा। Are covered under the copyright. Any person who wants to write a book और make a film based on the writing और idea of the another person should seek his permission for the idea that he he has used. Obvious बात है, उससे आप परमिशन लेते हैं तो कोई इशू नहीं है। आप परमिशन जो है आप ले लीजिए तो फिर आप कर सकते हैं काम, कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि परमिशन इसलिए लेते हैं क्योंकि उसके पास राइट है, और जब परमिशन देगा तो वो अपने राइट को ट्रांसफर कर देगा आपको। जब राइट ट्रांसफर हो जाएगा लीगली तो ऑब्वियस सी बात है यू कैन यूज दैट. तो ये इस तरीके से बैकग्राउंड में आप इसको ऐसे समझिए कि राइट होता है और वो राइट को ट्रांसफर किया जा सकता है, ट्रांसफरेबल इन नेचर होता है राइट, और जब ट्रांसफर हो जाएगा तो कोई भी बंदा उसको यूज कर सकता है। जैसे कि मैंने आपको बताया कि ये जो बार है और डांस डांस डिस्को ये सब वाली बात जो होती है, यहाँ पे जो गाने चलते हैं तो उनको पे करना पड़ता है रॉयल्टी। यदि वो नहीं पे करेंगे तो ऑब्वियस सी बात है वो कॉपीराइट स्ट्राइक वहां पे दिया जा सकता है और उसके बाद फिर उन पे लीगल केस बन सकता है। इसीलिए, और यदि हम इंडिविजुअली इंडिविजुअली अपने घर में करते हैं तो कोई फर्क नहीं पड़ता है, कायदे से देखा जाए तो हमें भी देना चाहिए, लेकिन इंडिविजुअल करते हैं तो उनको उनका जो मेन रेवेन्यू का सोर्स है उससे फर्क नहीं पड़ता है, इंजॉयमेंट भी जरूरी है तो छोड़ देते हैं, चलो कोई बात नहीं। लेकिन वही चीज आप आप कहीं इंस्टीट्यूशन में करें, बार में करें, डिस्को में करें, तो वहां पे दिक्कत हो जाएगा, वहां पे उनको देना पड़ता है, अदरवाइज फिर आ, आ, उनको लीगल केसेस का सामना करना पड़ सकता है। ठीक उसी प्रकार से डिजाइन की हम बात करते हैं। Any design invented by a person shall be protected by design. Shape, color, line, pattern etcetera are covered under the design. Example, design of the wrapper of the biscuit और chocolate, design of a car, design of the of the shape और द कोल्ड ड्रिंक्स बॉटल एटसेट्रा। आप में से कोई इंटीरियर डिजाइनिंग की बात आ, कोई कोर्स यदि आपने करा है या आपके जानने वाले किए होंगे तो आपको थोड़ा आइडिया होगा इंटीरियर डिजाइनिंग किस तरीके से घर के अंदर कहाँ पे कबोर्ड होगा, कहाँ पे आपका बेड होगा, कहाँ पे किस तरीके से चीज़ें होगी, स्टडी डेस्क कहाँ पे होगा, ये सारी चीज़ें एक अलग तरीके से पूरा का पूरा स्टडी इस पे। तो ये भी एक तरीके का आपको प्रोटेक्टेड होता है कि इस तरीके का डिज़ाइन यदि किया जा रहा है। यदि बहुत सारे जगह आप देखते होंगे कोई भी बिल्कुल सिंबल ही सिर्फ़ रहता है, कुछ भी कंपनी का आप देखेंगे सिर्फ़ सिंबल रहता है। उस सिचुएशन में भी आप वो जो डिज़ाइन है वो प्रोटेक्टेड होता है, उसको भी आप कॉपी एसेस नहीं कर सकते, ठीक है। तो ये design of shape of cold drinks वगैरह, बॉटल, कोल्ड ड्रिंक का बॉटल किस आकार का है, जैसे ये वाला देखिए, ये जो बॉटल है इसका बिल्कुल अलग तरीके का स्ट्रक्चर है। अब इसमें मान के चलिए सेम एकदम एग्जैक्टली कोई डिज़ाइन को कॉपी कर ले और यहाँ पे नाम कुछ अलग लगा दे, वो भी नहीं कर सकता क्योंकि ये डिज़ाइन यदि रजिस्टर किया गया होगा ये इसके वेदिका के द्वारा, तो ऑब्वियस सी बात है इसको यूज़ नहीं कर सकते जब तक कि उसका परमिशन नहीं ले लें आप। तो आप कोई दूसरा डिज़ाइन बना लीजिए, कुछ यहाँ पे कुछ और रिकरिंग लगा दीजिए, कुछ और कर दीजिए, यहाँ पे थोड़ा और सा और इन जो है कर्व कर दीजिए, कुछ और कर दीजिए, इसका जो ये जो है आपका जो बॉटल का ढक्कन है इसको थोड़ा सा अलग तरीके का कर दीजिए तो अलग डिज़ाइन हो जाएगा वो। एग्जैक्टली सेम तो आप नहीं कर सकते, यदि करेंगे तो ये भी एक तरीके का इंफ्रिजमेंट है और यहाँ भी प्रॉब्लम हो सकता है यहाँ पे। ठीक उसी प्रकार से, अरे भैया उनके मार्केटिंग डिपार्टमेंट वाले यही काम ही होता है उनका करना, उनका उनको सब पता लग जाएगा कि कहाँ पे क्या हो रहा नहीं हो रहा, उनको सब पता लग जाएगा।
सर इसमें पता कैसे चलेगा?
आप तो खुद कुछ, कुछ इसी तरीके की बात कर रहे हैं कि कैसे पता लगेगा, अरे सब कुछ पता लग जाता है इन्वेस्टिगेशन में, उनका काम ये पूरा का पूरा डिपार्टमेंट होता है, लाखों करोड़ों रुपया लगाते हैं हर महीने वो उसी चीज पे रिसर्च करने पे कि कहाँ पे किस तरीके से यूज हो रहा, पता नहीं चलेगा उनको, सब पता चल जाता है, डोंट वरी, ठीक है।
हेलो।
हाँ हाँ बताइए बताइए। हेलो बोल के कहाँ चले गए भाई? आवाज आ रही है आप लोग को या नहीं जा रही है?
हेलो। हाँ जी सर।
अरे बताओ तो सही क्या क्वेश्चन है।
हाँ जी सर, मैं ये बोल रहा था इस बार एक ड्यू में आया था क्वेश्चन की ए, जो पेप्सी जो है पेप्सी बनाने का जो फॉर्मूला है कि ये कौन से में आएगा, पेटेंट में आएगा या ये कौन से में आएगा ये?
पहले धीरे बोला करो यार, तुम इतना ज़ोर से क्यों बोलते हो? धीरे बोला करो, माइक को थोड़ा अलग कर लो। आपका आवाज पता ही नहीं चलता, आप इतना ज्यादा माइक को पास करके बोलते हो कि कुछ नहीं समझ में आता, ऊपर से बहुत ज्यादा आवाज आता है। मेरी आवाज जा रही है सब लोग को या नहीं जा रही है? कोई प्रॉब्लम तो नहीं है? आप एक बार रिप्लाई कीजिए।
आ रही है सर,
आ रही है।
सर वो पूछ रहा है कि
आ रही है।
हाँ,
जो इस बारी ड्यू में एक क्वेश्चन आया था, कोका कोला जो है वो किस राइट से प्रोटेक्टेड है, वो ये पूछ रहा है।
कोका कोला,
सर कौन से राइट से?
कोको कोला बनाने का फॉर्मूला कौन
जो
यस सर, वो
से राइट से प्रोटेक्ट।
फॉर्मूला जो
सॉरी या फॉर्मूला, यस सर, कौन से राइट से प्रोटेक्टेड?
अच्छा फॉर्मूला की बात कर रहे हैं।
यस
फॉर्मूला एक अलग तरीके से ट्रेड सीक्रेट में आता है, वो यहाँ पे नहीं दिया गया है अनफॉर्चुनेटली। एक ट्रेड सीक्रेट्स भी होते हैं, उसमें आप फॉर्मूला की बात करते हैं, ठीक है, फॉर्मूला की बात करते हैं कि कौन सा कॉम्बिनेशन कैसे, आजकल वो बेसिकली जो फार्मा इंडस्ट्री होती है वहाँ पे ट्रेड सीक्रेट भी होता है, इसमें नहीं दे, दे रखा है, ट्रेड सीक्रेट भी होता है जहाँ पे हम ट्रेड के सीक्रेट सीक्रेट को हम आ, आ, उसको प्रोटेक्ट करते हैं, उसको नहीं बताते हैं।
यस सर उसमें
इवन आप काम कर रहे हैं उसमें आप एम्प्लॉय हैं, उसके बावजूद भी आपसे एक एग्रीमेंट कराया जाता है जिसमें ये कहा जाता है कि आप इस यहाँ से जाने के बावजूद भी ये सब चीजों को दूसरे से रिवील नहीं करेंगे, और यदि रिवील करते हैं तो उस पर आप पे कार्रवाई की जाएगी। तो वहाँ पे ट्रेड सीक्रेट में वो चीज आ सकता है, ठीक है। अब देखिए अगला जो यहाँ पे दे रखा है वो है ज्योग्राफिकल इंडिकेशन का। ज्योग्राफिकल इंडिकेशन की बात यहाँ पे थोड़ा सा अलग है और बाकी सारे जो ऊपर चार पाँच थे उससे अलग है। ज्योग्राफिकल इंडिकेशन का सिंपल सा मतलब है कि एक पार्टिकुलर ज्योग्राफिकल एरिया में कुछ चीजें यदि पॉपुलर है तो उस चीज को हम जीआई टैग का दर्जा दे देते हैं, ठीक है। तो उसी चीज के बारे में यहाँ पे कहा गया है, कहता है कि सर्टेन प्रोडक्ट्स और goods have a specific geographical origin and possess characteristic that attribute to the place of origin. मतलब उस प्रोडक्ट को ध्यान में रखते ही उस पार्टिकुलर जगह का नाम जो ओरिजिन है उसका उसका दिमाग में आ जाता है आपको बात। Such goods and products bear the name of the geographical origin, this is called geographical indication. Example, Darjeeling tea नाम बहुत फेमस है, आपने सुना होगा। तिरुपति का लड्डू, तिरुपति का लड्डू, तो लड्डू की जब भी हम तिरुपति लड्डू की बात करेंगे तो क्या दिमाग में आ रहा है? ज्योग्राफी, एक ज्योग्राफिकल एरिया का ध्यान आपके दिमाग में आ रहा है। ठीक उसी प्रकार से जो टी की बात कर रहे हैं, ये टी क्या है? दार्जिलिंग में होने वाला टी। दार्जिलिंग क्या है? एक प्लेस है। ठीक उसी प्रकार से बहुत सारा बासमती चावल और ये सारी चीजें आप देख देख लीजिएगा। इसमें अब अगला क्वेश्चन आता है कि सर क्वेश्चन किस तरीके से आ सकता है। तो अभी तक जो मैंने बता दिया कि जो नया प्रोडक्ट बनेगा, इन्वेंशन होगा, उसमें पेटेंट होगा, कॉपीराइट में म्यूजिक और ये बुक, फिल्म एटसेट्रा, ये सब ध्यान में रखिएगा। डिजाइन मैंने बता दिया, बोतल का डिजाइन, कोका कोला बोतल का डिजाइन, ये सब देख लीजिएगा। ज्योग्राफिकल इंडिकेशन का मैंने बात किया और उसमें कहा कि कोई पार्टिकुलर एरिया की बात हो रही है, ज्योग्राफिकल एरिया की बात हो रही है तब होगा। ट्रेडमार्क को मैंने बता दिया कि कोई ऐसा मार्क जो प्रोडक्ट को डिस्टिंग्विश करने का प्रयास करता है वो हर कंपनी का अलग अलग मार्क होता है, वो ट्रेडमार्क हो गया। अब जो क्वेश्चन बेसिकली जो इन टेक्निकलिटी से आएगा यहाँ से बन जाएगा, लेकिन एक क्वेश्चन ये आ सकता है अब अलग तरीके का कि ट्रेडमार्क कितने सालों के लिए ग्रांट किया जाता है भारत में, पेटेंट कितने सालों के लिए ग्रांट किया जाता है, कॉपीराइट कितने सालों के लिए ग्रांट किया जाता है, डिजाइन, ज्योग्राफिकल इंडिकेशन, ये सारा चीज, ये अलग दूसरा टाइप का क्वेश्चन है। आप सारे लोग इस पर रिसर्च करेंगे और एक टेबल बनाएँगे जिसमें आप ट्रेडमार्क, पेटेंट, कॉपीराइट, डिजाइन और ज्योग्राफिकल इंडिकेशन एक तरफ लिखेंगे और नंबर ऑफ ईयर्स जब वो ग्रांट होता है कितने साल के लिए वो अलग दूसरे कॉलम में आप लिख करके रखेंगे और इस तरीके से आप बार बार रिवाइज करेंगे तो याद रह जाएगा। दूसरा क्वेश्चन इस तरीके का होता है कि ये कितने साल के लिए ग्रांट होता है, उसके बाद ये खत्म हो जाएगा, ये सारी चीजें। तो आप इस पे रिसर्च कीजिएगा। पहला मैंने लेक्चर के स्टार्ट में बताया था आपको किस चीज पे रिसर्च करना है, फंडामेंटल राइट वाला वो कैसे चेंज हुआ और कैसे क्या हुआ। दूसरा ये चीज करना है कि कौन सा कितने साल के लिए ग्रांट हो रहा है, क्वेश्चन यहाँ से पूछा जाता है, तो ये कर लीजिएगा। तीसरा जो है रिसेंटली कौन कौन से जीआई टैग्स दिए गए हैं वो सब देख लीजिएगा आप। इतना अब हर चीज मैं आपको एग्जैक्टली नहीं बता सकता, आपको आइडिया दे दिया, ये सारी चीजें आप देखते रहेंगे और आने वाले समय में यदि कोई जीआई टैग दिया जाता है तो उसको भी ध्यान में रखेंगे, क्योंकि क्वेश्चन वो करंट इवेंट के लिए बहुत ही एप्ट क्वेश्चन होगा। तो अभी से 2021 का एग्जामिनेशन जब तक नहीं हो जाता है तब तक कोई जीआई टैग यदि दिया गया है किसी चीज को, न्यूज़पेपर पढ़ते रहिएगा, ठीक है, और ध्यान में रखते रहिएगा। और जो टेबल आप बनाएँगे यदि कुछ नया चीज आता है तो वहीं पे नीचे साइड में लिख लेंगे कि हाँ जी ये जीआई टैग इस साल मिला है, ठीक है। क्वेश्चन ऐसा हो सकता है कि 2020 में क्या मिला है, जीआई टैग किसको मिला है, तो आप देख लीजिएगा, ये लगातार कुछ ना कुछ इसमें इंक्लूड होते रहता है, तो इसको आप अपने लेवल पे देख लीजिएगा। तो तीन चार होमवर्क मैंने आपको दे दिया है, इसको आप कर लीजिए और उसके बाद फिर आ, अब हम दूसरे चैप्टर की ओर आगे बढ़ेंगे। किसी को कुछ पूछना है तो आप दो तीन मिनट है टाइम, आप पूछ लीजिए।
सर, सर एक चीज थोड़ा सा सर, प्रोसेस पेटेंट और प्रोडक्ट पेटेंट के बारे में सर भी क्वेश्चन शायद आया हुआ है सर एक आध बार।
नहीं, जरूरत नहीं है, नहीं आएगा क्वेश्चन, जरूरत नहीं है आपको, जितना मैंने बताया है उतना आप कीजिए पहले, उसके बाद यदि क्वेश्चन ऐसा कहीं मिल जाएगा तो आप मुझे बता दीजिएगा।
ठीक है सर।
और कुछ?
जी सर आपने बोला था कि
<clears throat> हम्म बोलिए।
जो कॉपी प्रोडक्ट्स होते हैं
हम्म
उनके ने, उस पे क्यों नहीं फा, फाइल स्यू करती है कंपनी क्योंकि सर उसमें कई डीलर ना रॉयल्टी पे कर देते हैं जैसे फर्स्ट कॉपी प्रोडक्ट बना रहे हैं।
हम्म हम्म करते हैं, बिल्कुल सही है। हम्म हम्म
तो इसलिए सर कंपनी भी फाइल फाइल नहीं करती।
वो भी सही बात है, ये भी सही बात है। कई कई जो कंपनियाँ हैं छोटी वो रॉयल्टी पे करती हैं, तो वो क्यों करेंगे जब उनके पास लीगल राइट है वो करने का, तो नहीं करते हैं, ऑब्वियस सी बात है, ये भी एक रीजन हो सकता है, ठीक है।
जी सर thank you.
<clears throat> तो बेसिकली ये तो मैंने आपको ये चैप्टर खत्म हो गया। बेसिकली तीन चैप्टर आप खत्म कर चुके हैं, पहला जुडिशरी का, दूसरा आपका आ, कौन सा था, दूसरा, दूसरा ये है क्या, ये ये दूसरा है, दूसरा है, ठीक है, दूसरा है।
दूसरा ये सर।
और तीसरा हम स्टार्ट करेंगे कॉन्ट्रैक्ट लॉ। और कॉन्ट्रैक्ट लॉ में मैं आज क्लास नहीं लूँगा, लेकिन आज मैं एक वीडियो आपको दूँगा, वो लास्ट ईयर मैंने लिया है, तो वो वीडियो से आपको बेसिक जो कंसेप्ट है वो क्लियर हो जाएगा। <clears throat> और सारे लोग जितने लोग यहाँ पे हैं सारे लोग उस वीडियो को, डेढ़ घंटे से ज्यादा का वीडियो है, आप अच्छे से उसको देखिएगा, बहुत ही ल्यूसिड वे में आपको चीजें समझाने का वहाँ पे समझाया गया है। और यदि वो समझ में आ जाएगा तो NCERT में लिखा गया एक एक लाइन फिर आपको आराम से समझ में आ जाएगा। तो आप एक बार वहाँ से कर लीजिए, वहाँ से एक बार बैकग्राउंड बन जाएगा, उसके बाद मैं आगे बढ़ जाऊँगा, आगे मैं आपको समझा दूँगा, ठीक है। अदरवाइज फिर से मैं उतना ही एफर्ट करूँ जो मैं ऑलरेडी कर चुका हूँ एक बार, तो वहाँ से जब हो जाएगा तो एफर्ट करने का दोबारा कोई मतलब नहीं बनता है। एक बार आप देख लें, नहीं समझ में आएगी चीजें, मैं जब दोबारा बताऊँगा NCERT का एक एक लाइन में बताऊँगा, डोंट वरी अबाउट दैट, तो वो चीजें वहाँ से क्लियर हो जाएगा। लेकिन यदि आप ऐसा सोचेंगे कि वो वीडियो आप नहीं देखेंगे, डायरेक्ट मेरा क्लास अटेंड करेंगे, तो आपको चीजें समझ में नहीं आ सकती है। तो इस बात को ध्यान रखिएगा। आप उस वीडियो का लिंक मैं ग्रुप पे भेजता हूं, आप उसको देख लीजिएगा, अभी देख लीजिए तो ज्यादा बेटर होगा, क्योंकि अभी भी आधे घंटे का समय छह बजने में बाकी है, तो आधा घंटा तो कम से कम देख ही लीजिए उसको, डेढ़ घंटे का है या फिर जब भी आपको समय मिले उसको जरूर देख लीजिएगा। नेक्स्ट क्लास में हम उसी के बेसिस पे आगे हम क्लास को बढ़ाएंगे। आप में से जो लोग नहीं देख पाएंगे वो फिर दिक्कत हो जाएगा उनको। बात समझ में आ गया?
Yes sir. Sir next class कब होगी?
ठीक।
आ गई सर, आ गई।
वो आपको ग्रुप पे बता दिया जाएगा, वो ग्रुप पे आपको जो है ना मैसेज कर दिया जाएगा। डोंट वरी, ग्रुप पे एक्टिव रहिए आप, ठीक है?
Okay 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 sir.
चलिए ठीक है फिर, अभी मैं भेज रहा हूँ, आप उसको देखिए पहले, ठीक है?